हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी नई वीडियो में class 9th के लिए sub solution के द्वारा। आपको क्या करना है, आज हमारे साथ में class 9th के अंदर triangles को पढ़ना है। हम triangles को क्यों लेके आए, क्योंकि सेकंड चैप्टर अपना पॉलिनोमियल खत्म हो गया है। तो पॉलिनोमियल के बाद कौन आता है, थर्ड पे ज्योमेट्री आती है, फोर्थ पे भी ज्योमेट्री वाले क्वेश्चन है, और फिफ्थ पे क्या है पता नहीं। लेकिन सेवन्थ जो triangle है वो एकदम बेस्ट है। क्यों? क्योंकि class 9th के अंदर भी triangle है और class 10th के अंदर भी triangles हैं। वाई? क्योंकि और इनके अंदर ना एक चीज और है, इनके अंदर बच्चों को थोड़ी सी समस्याएं होती है कि हम कैसे करें triangles को, कैसे हम कॉन्ग्रुएंट करें, कैसे क्या करें। तो हम सबको क्लियर करेंगे आज, है ना, इस वीडियो के द्वारा। सबसे पहले अपन जानते हो, आप जानते हो कि बेसिक होने वाली है, ठीक है। सबसे पहले क्या होने वाली है, बेसिक होने वाली है। उसके अंदर अपन क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले अपन उसके बेसिक के बारे में पढ़ेंगे। अब क्या होता है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो, सबसे पहले बेसिक के बारे में आते हैं तो अपन को triangles दिए होते हैं, उनके अंदर अपन को साइड्स या एंगल्स ये इक्वल करके बताने होते हैं। <clears throat> अब कुछ कुछ क्लासों में या फिर कुछ कुछ स्कूल्स कह सकते हो, कुछ कुछ ट्यूशंस कह सकते हो, उसके अंदर आपको ये नहीं बताया जाता कि आखिर ये एंगल्स ये साइड्स कैसे इक्वल होती है। मैं बताता हूँ, देखो <clears throat> ये आपने एक देखा होगा, इसको छोड़ो, इसको छोड़ो, अरे कपड़ा कहाँ गया, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हम्म, ये लाइन थोड़ी टेढ़ी बना दी मैंने। देखो एक ये लाइन लो, ठीक है, ये लाइन ले ली अपन ने, एक ये आपने ये स्ट्रक्चर तो कहीं ना कहीं देखी होगी, कहीं ना कहीं तो देखी होगी, शायद इसी क्लास में देखी हो, शाबाश। अब देखो इसके अंदर आप जानते हो कि जो भी वर्टिकली अपोजिट है, मतलब जो भी आपस में भिड़ेंगे, आपस में एक दूसरे के पीठ पीछे होंगे, जैसे मेरी पीठ के पीछे मेरा भाई है ना, तो ऐसे मतलब आपस में क्या होंगे, पीठ पीछ, मतलब <laughs> कह सकते हो अपोजिट होंगे, वो क्या होंगे, वर्टिकली अपोजिट एंगल। वो क्या होंगे, वर्टिकली अपोजिट एंगल, जो कि आमने सामने ना होकर पीठ पीछे है, दोनों की पीठ भिड़ी हुई है, ठीक है। तो इतने वर्टिकली अपोजिट एंगल कितने हैं इधर, देखो ये भी वर्टिकली अपोजिट है, ये भी वर्टिकली अपोजिट है, ये भी वर्टिकली अपोजिट है, ठीक है। तो इतने सारे एंगल जो है वो वर्टिकली अपोजिट हैं। देखो कितने एंगल है, 1 2 3 4, है ना। अब देखो 5 6 7 8, 8 एंगल ऐसे हैं जो वर्टिकली अपोजिट हैं, नहीं देखा। देखो एक तो ये रहा, ठीक है, और एक ये भी तो होगा भाई साहब, हम्म, होगा नहीं होगा। देखो एक तो ये है और एक ये भी तो है, है ना, तो 8 हो गए ना, 4 और 4 8। तो देखो 4 एंगल इसमें ऐसे हैं जो वर्टिकली अपोजिट है, ठीक है। अभी देखते हैं, देखो अब 4 एंगल वर्टिकली अपोजिट है तो इसी को कहते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल, जो कि आपस में पीठ से पीठ भिड़ाकर बैठे हुए हो, ठीक है। अब देखो जो एंगल आपस में एक घर के अंदर रहते हैं, कोनों में रहते हैं और आपस में एक दूसरे को देखते हैं, क्या एक घर है, उस घर के अंदर एक कोने में मैं बैठा हूं, एक कोने में मेरा भाई बैठा है, और हम आपस में एक दूसरे को देख रहे हैं, आपस में एक दूसरे को देख रहे हैं, उसी घर के अंदर बैठे हुए, ठीक है। हमारा चेहरा भी एक जगह है, हमारी निगाहें भी आपस में एक दूसरे के ऊपर हैं। तो ऐसे जो triangle, ऐसे जो एंगल्स हैं उनको कहते हैं अपन, ऐसे जो एंगल है उनको कहते हैं अपन कॉरस्पॉन्डिंग, ठीक है, को इंटीरियर एंगल, ठीक है। क्या कहते हैं इनको, इन एंगल्स को क्या कहते हैं, को इंटीरियर एंगल, ठीक है, इनको कहते हैं को इंटीरियर एंगल, यानी इंटीरियर मतलब अंदर और को यानी सेम, सेम डायरेक्शन में देखने वाले आपस में एक दूसरे को, ठीक है, को इंटीरियर एंगल्स, ठीक है। अब सुनो, अब मान लो कि ये वाला जो एंगल है वो इस एंगल को देख रहा है भाई साहब, क्या मैं क्या कह रहा हूँ, एक मिनट ग्रीन एंगल यूज कर, सॉरी ग्रीन मार्कर यूज कर लेता हूँ। कि मैं क्या कह रहा हूँ कि ये वाला जो एंगल है वो इसको देख रहा है भाई साहब, हाँ ये वाला जो है अंदर का ये बाहर के को देख रहा है, मतलब, मतलब क्या, मतलब ये वाला बाहर के को देख रहा है, हाँ तो अंदर वाला तो बुरा मान जाएगा ना, तो क्या कहेंगे इसको, क्या कहेंगे, क्या कहेंगे इसको, कॉरस्पॉन्डिंग, कॉरस्पॉन्डिंग, शाबाश, इसको क्या कहेंगे अपन, कॉरस्पॉन्डिंग। तो इसको, इन एंगल्स को अपन कहेंगे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है, कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। अब सुनो, ये तो हो गई कुछ बेसिक बात। अब सुनो एक चीज और है इसके अंदर कि एक triangle, एक एंगल्स और है ना, वो क्या है, जेड, वो क्या है, जेड। कि देखो जब कोई जेड बन जाए, जब कोई जेड बन जाए, अब जेड कैसे बना, जब मैंने इसको बाइसेक्ट कर दिया, मैं एक और खींच देता हूँ, देखो क्या इसमें जेड बन रहा है, यस, देखो यहाँ से चलोगे, यहाँ से आओगे, यहाँ आओगे, तो ये जेड बन रहा है। और जब भी कोई जेड बने, क्या, जब भी कोई जेड बन जाए, जब भी कोई जेड बन जाए तो उसके अंदर के जो एंगल्स होते हैं वो आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। क्या, जब भी कोई जेड बन जाए तो अंदर के जो एंगल्स हैं वो आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। इसको क्या कहते हैं अपन, इसको क्या कहते हैं अपन, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ठीक है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, इनको क्या कहते हैं अपन, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। जब भी कोई जेड बन जाए और जेड के अंदर के जो एंगल्स हैं वो आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। अब इसमें एक और जेड बन रहा है, देखो यू वाला बन रहा है ना, एक तो यू है और एक यू है, तो देखो इसके अंदर ये एंगल्स भी क्या होंगे, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल के द्वारा इक्वल होंगे, A A I A, alternate interior angle, ठीक है। एक जेड और बन रहा है, कैसे बन रहा है जरा देखो, जरा देखो, ऐसे जेड बन रहा है एक, है ना, और एक जेड बन रहा है ऐसे।
तो मतलब चार जेड बन रहे हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हो। तो ये जो है ये बेसिक चीज है आपके लिए, क्या है, बेसिक चीज, और यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं इसको लिख रहा हूं, आप अपनी कॉपी में नोट्स बना रहे हो तो इसको जरूर बना लेना, ये बिकॉज ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। इसके अंदर अपन ने क्या देखा अभी तक, इसके अंदर अपन ने देखा वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है। सबसे पहले ये देखा अपन ने वर्टिकली अपोजिट एंगल। सेकंड पे अपन ने क्या देखा, को इंटीरियर एंगल, ठीक है। थर्ड पे अपन ने क्या देखा, थर्ड पे अपन ने देखा क्या देखा, कॉरेस्पॉन्डिंग, कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल, ठीक है। और फोर्थ पे अपन ने क्या देखा, फोर्थ पे अपन ने देखा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। फिफ्थ पे अपन ने क्या देखा, क्या देखा, कुछ देखा, कुछ नहीं देखा, नहीं देखा तो बस इसको मिटा दो, ठीक है। तो अपन ने चार एंगल्स जो है वो इससे ड्राइव कर लिए, ठीक है, चार एंगल्स इससे ड्राइव कर लिए। एक सबसे इंपॉर्टेंट जो मैं बताने वाला हूँ, कान खोल के सुन लेना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। उसको क्या देखते हैं अपन, देखो क्या कह रहा हूं मैं, समझो थोड़ा। ये इसके अंदर भी है लेकिन इसके अंदर थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, मैं इसको आप यहाँ बाहर निकाल के बना रहा हूँ। देखो जैसे कि मैं कह देता हूँ कि ये एक triangle है, ठीक है, ये एक triangle है और इसकी ये लेंथ बाहर निकली हुई है, ठीक है। मैं इसको नाम दे देता हूँ पी क्यू आर एस, ठीक है, पी क्यू आर एस। अब सुनो, मैं कह देता हूं कि ये भी तीन एंगल है और ये भी बाहर वाला एंगल है। इसके अंदर एक ऐसा रूल है कि अपन कहते हैं कि जो sum of, sum of exterior angle equal to sum of two opposite interior angles of a triangle. मतलब आप सीधा सीधा कह सकते हो कि बाहर के एक्सटीरियर एंगल का सम अंदर के दो इंटीरियर एंगल के सम के इक्वल होता है। यस, हम्म, क्या कह रहे हैं अपन कि बाहर के एंगल का सम, मैं कह देता हूं बाहर का एंगल कौन सा है, क्यू आर एस। बाहर के एंगल का सम, बाहर के एंगल का सम अंदर के दो एंगल्स के सम के इक्वल होता है। एंगल के दो, और जो भी अपोजिट, व्हाट इज अपोजिट, देखो यहां पर मैं खड़ा हो जाता हूं और मैं किसको देखूंगा, ये वाला कोना, ये वाला कोना मुझको सबसे पहले दिख जाएगा, दिख जाएगा ना। मैं यूं खड़ा हूं, मेरे को ये वाला कोना, ये वाला कोना सबसे पहले दिख जाएगा। अगर यहाँ कोई कोना है तो वो बाद में दिखेगा, है ना। तो सेम यही है कि ये इस कोने पे खड़ा है तो कौन से कोने इसको दिख जाएंगे, ये दो कोने इसको दिख जाएंगे, कौन से, क्यू और पी, इसको दिख जाएंगे। तो इन दोनों के सम के इक्वल है कौन सा सम, इस बाहर के एक्सटीरियर एंगल का सम।
तो देखो एंगल पी और एंगल क्यू इन दोनों के सम के इक्वल है बाहर के एंगल का सम, ठीक है। बाहर के एंगल की मेजरमेंट इन दोनों के triangle के, अ, एंगल की मेजरमेंट के क्या है, इक्वल है, ठीक है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है, मैं इसको बहुत ज्यादा अंडरलाइन कर रहा हूँ, देखो इसको मैं बहुत ये कर रहा हूँ, ठीक है। और ये मोस्टली इंपॉर्टेंट है, इससे आपके चैप्टर नंबर सिक्स बहुत ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व होने वाले हैं, ठीक है। लेकिन मैं सिक्स क्यों नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि मेरे को पहले ये बताना है, देन चैप्टर सेवन बताना है। सेवन क्यों बताना है, उसके अंदर बहुत सारे रूल्स हैं, एस ए एस, आर ए एस, वो S A S, A A S, है ना। तो उससे क्या होगा, आपको बहुत ज्यादा क्लियर हो जाएगा कि हाँ सिक्स चैप्टर तो बिल्कुल बच्चा है, उसको तो हम यूं ही पकड़ के फेंक देंगे, शाबाश। तो अब मेरे साथ इसको बना लीजिए, मैंने तो बना लिया है, आप इसको बना लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना है ले लीजिए, ठीक है। और फिर मैं अभी आगे चलता हूँ, इसको मिटा रहा हूँ, one two three, thank you, मिटा रहा हूँ, ठीक है। हम्म, अब सुनो, अब कुछ बेसिक चीज पे आते हैं, ठीक है। कुछ <clears throat> ये तो बेसिक ही था ना, हाँ तो ये तो बेसिक है। अभी रुको, हम्म, सुनो, <clears throat> अब अपन इस चैप्टर पे आ जाते हैं। इस चैप्टर का नाम क्या है, सबसे पहले लिख लेते हैं, मैंने लिखा नहीं है, triangles, ठीक है, triangle. इसके अंदर बेसिकली रूल्स होने वाले हैं, मैं रूल्स बता देता हूं आपको कौन कौन से होने वाले हैं। देखो सबसे पहला रूल होने वाला है ए ए एस, चलो ये जानते हो आप, चलो ये पढ़ा है तो ये ठीक है, S A S, A A S, S S, A भी लिख सकते हो, ठीक है, एस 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 लिख लो, ए ए ए लिख लो, ठीक है। और क्या कर सकते हो, एस ए ए कर लो, और क्या कर सकते हो, और कर सकते हो क्या कुछ, कुछ और नहीं आ रहा, ए एस एस। बेसिकली ये आपको पढ़ना है और क्या है। मैंने क्या करा है देखो <laughs> कुछ नहीं करा, मैंने इनको घुमा दिया। देखो मैंने <clears throat> एस ए एस को मैंने, अ, आप कह सकते हो ये बना दिया है ना, एस ए एस को मैंने ये बना दिया, उल्टा कर दिया और क्या, ठीक है। ए ए एस को मैंने ये बना दिया, ठीक है, शाबाश। और ए एस एस को मैंने क्या बना दिया, भाई साहब देख लो कुछ हो तो नहीं है क्या, चलो ठीक है एक और बना लो कि यहाँ लिख दो ए एस एस, ठीक है, ये भी हो जाएगा। हाँ तो यही तो है, तो यही है, लो ये हो गया, ठीक है। अब एस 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 और ए ए ए ये थोड़े मुश्किल से आने वाली चीजें हैं, क्या मुश्किल से आने वाली चीजें कभी कभार आती है। तो होता क्या है मैं आपको बता देता हूं, इधर क्या होता है, इधर इधर एस का जो है, एस को रिप्रेजेंट करते हैं अपन साइड से और ए को रिप्रेजेंट करते हैं अपन एंगल से, ठीक है। ए को रिप्रेजेंट करते हैं अपन एंगल से। अब होना क्या करता है इसमें, मैं सॉरी करना क्या पड़ता है इसमें, मैं आपको बता देता हूँ इसके अंदर क्या करना पड़ता है कि अपन को कोई दो triangle दे रखे होंगे, उनको अपन को इक्वल करना है। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ एक एग्जांपल, बहुत नॉर्मल सा एग्जांपल है। देखो जैसे कि मैंने एक दो triangle ले लिए, देखो भाई आपको इक्वल नहीं लगेंगे, लेकिन हाँ मैं कह रहा हूँ ये इक्वल है, ठीक है। Suppose that these two triangles are not equal, अपन को करना है इक्वल, कह दो पढ़ लिया करो, ठीक है। सुनो ये मैं कह रहा हूं कि पी क्यू आर है ना और ए बी सी, ठीक है, ये मैं दे रहा हूँ, नाम दे रहा हूँ, आपका भी दे दिया होगा मम्मी पापा ने, मैं इनका दे रहा हूँ, ठीक है। अब सुनो कि मैं कह रहा हूँ एंगल पी इक्वल है एंगल ए के, गिवन है ये, मैं कह रहा हूँ क्वेश्चन में, ठीक है। मैं कह रहा हूँ कि <clears throat> हम्म, मैं कह रहा हूँ कि एंगल, अ, अ, मैं कह रहा हूँ कि साइड जो है क्यू आर और बी सी दोनों इक्वल है। मैं क्या कह रहा हूँ एंगल पी इक्वल है एंगल ए के, और मैं कह रहा हूँ कि साइड जो है क्यू आर वो इक्वल है किसके, बी सी के, और मैं कह रहा हूँ कि एंगल आर इक्वल है एंगल सी के, एंगल आर इक्वल है एंगल सी के। अब बताइए भाई साहब कौन सा रूल लगा इसके अंदर, सिंपल सी बात, <clears throat> ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं एमसीक्यू में, बताइए कौन सा रूल लगा। <clears throat> सबसे पहले देखो अपन को मिला क्या है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये तीन सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में तो मैंने उल्टे कर दिए, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट वही है। सबसे पहले ये क्या है, ए, ए क्या है, एंगल, क्या है ये एंगल ही तो है, ठीक है। Q R, Q R, Q R B C क्या है, साइड है, ठीक है। आर सी क्या है, एंगल आर एंगल सी क्या है, एंगल है। कौन सा रूल लग रहा है, ए एस ए लग रहा है क्या, एंगल ए एस ए, मैंने लिखा नहीं है क्या इधर, तो लिख दो इधर ही, इधर लिख दो एंगल ए एस ए, ठीक है। तो इसमें कौन सा रूल लग रहा है, by rule A S A, ठीक है। क्या इक्वल हो गया, ये दोनों triangle इक्वल हो गए, दोनों triangle कौन, P Q R congruent triangle, congruent triangle B C A by rule A S A. क्या सही है? मैं कह रहा हूं क्या सही है ये, बताइए क्या सही है ये? नहीं पकड़ी जा रही गलती, ये गलत है। क्यों, क्यों गलत है भाई साहब? देखो मैंने इसको लिया है पी क्यू आर, क्या लिया है मैंने पी क्यू आर, मैं यहाँ क्या ले रहा हूँ बी सी ए, क्या गलत नहीं है? क्या गलत नहीं है? मैंने क्या कहा एंगल पी को ले एंगल ए के, यही कहा ना, तो मैं एंगल पी की जगह एंगल बी को यूज कर रहा हूँ, क्या गलत नहीं है? गलत है। तो मैं एंगल ए को यूज करूंगा, तो एंगल ए बी सी और triangle ए बी सी। अब सही है कि triangle पी क्यू आर एक कॉन्ग्रुएंट है triangle ए बी सी के। सर ये एक टेढ़ू मेढ़ू क्या बना दिया आपने, क्या है ये, मैं बताता हूँ ना क्या है ये। देखो इधर जो इक्वल का साइन है वो बता रहा है कि दोनों क्या हैं आपस में इक्वल है, इनकी साइड जो है वो आपस में इक्वल हो गई है, तो ये साइन उसको बता रहा है कि दोनों इक्वल है। लेकिन ये क्या बता रहा है, ये, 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 ये डिनू क्या बता रहा है, ये सांप क्या बता रहा है, ये सांप बता रहा है कि अब बची कुची साइड भी इक्वल है, क्या सिमिलर है, सिमिलर क्या कह रहे हैं अपन, सिमिलर। ये क्या बता रहा है कि ये क्या है, सिमिलर। इससे तो कह रहे हैं अपन इक्वल है, इससे तो क्या कह रहे हैं अपन इक्वल, इससे कह रहे हैं सिमिलर है। मतलब अरे ताश के पत्ते देखे, ताश के पत्ते खेला भी होगा, उसमें होता क्या है, एक मैजिक आते हैं, मैजिक, मैजिक देखा होगा आपने, बहुत सुना होगा, बहुत देखा भी होगा। उसमें ऐसे पत्ते होते हैं कुछ गोल गोल, दो होते हैं, और जब ये दोनों होते तो सेम है बिल्कुल। आप इनको एक, एक के ऊपर एक रखोगे तो बिल्कुल एग्जैक्ट, बिल्कुल लेंथ ब्रीथ हाइट सब एक जैसी है। लेकिन जब इनको दूर दूर रख दोगे एक साथ तो आप कहोगे अरे ये बड़ा है, अरे ये बड़ा है, लेकिन जब एक साथ लाओगे दोनों सेम है। बस वही बात है, देखने में दोनों अलग अलग लग रहे हैं, जब एक साथ लाओगे तो क्या होंगे, ये सेम होंगे। ऐसा कौन कह रहा है, साइन कह रहा है, सिमिलर कह रहा है। मतलब ये अपन ने इक्वल कर दिया वो अलग बात है, लेकिन अब इनके बच्चे को भी क्या है इक्वल। बाय कौन सा रूल लगता है इसके अंदर, सी पी सी टी, ये भी एक रूल है। अब अपन कहेंगे कि एंगल क्यू और बी के बारे में बताइए, तो अपन कहेंगे कि एंगल क्यू इक्वल है एंगल बी के, वाई सी पी सी टी। अब ये सी पी सी टी क्या आ गया भाई, कोई पोस्ट का नाम है नहीं है। देखो सी पी सी टी क्या है, corresponding parts, corresponding parts of congruent trianglers, corresponding parts of congruent triangles, ये इसका क्या है, फुल फॉर्म है। मतलब कॉरस्पॉन्डिंग मतलब अब आप कह सकते हो similar parts of congruent triangle. अब कॉन्ग्रुएंट triangle जो है उसके बिल्कुल सिमिलर पार्ट्स हैं ये, तो एंगल बी और एंगल ए बी, ए वो सॉरी एंगल क्यू और एंगल बी भी क्या हो गए आपस में इक्वल हो गए। तो इस तरीके से अपन को दो एंगल्स को, सॉरी दो triangles को एज ए प्रॉपर्टी देकर सिमिलर बताना होगा, अपन इसको करेंगे, ठीक है। अब ये मैंने बेसिक जो है वो क्लियर कर दिया है, ये रूल्स के बारे में मैंने बता दिया है, चार रूल्स ऊपर के वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इससे ही सारे रूल्स बनेंगे आपके। और मैंने आपको वो मेथड भी बता दिया जिससे आप एंगल्स को पहचान सकते हो। तो एक, एक चीज और है, हाँ एक चीज और है, इसको लिख लो कि देखो, उम, इसको लिखवा देता हूं मैं, सुनो, देखो अब बोर्ड बहुत बड़ा है अपने पास, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब सुनो एक चीज और है, वो क्या है कि triangle के अंदर, triangle के अंदर जब कोई दो साइड इक्वल हो, ए पी क्यू आर, जब पी क्यू और पी आर इक्वल हो, क्या कह रहा हूं मैं, जब कोई दो साइड इक्वल हो या दो एंगल इक्वल हो तो उनके अपोजिट साइड्स भी क्या होती है, इक्वल होती है। मतलब यूं मानो कि एंगल क्यू इक्वल है एंगल आर के, मतलब एंगल क्यू इक्वल है एंगल आर के। तो मैं कहूंगा जब कोई triangle के अंदर दो अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं तो उनके अपोजिट साइड्स भी क्या होती है, इक्वल होती है। क्या कह रहा हूं मैं, in a triangle two opposite angle is equal to two opposite sides of these angle. अब देखो लैंग्वेज कुछ ऐसी बन गई होगी इंग्लिश में, मैं कमजोर तो नहीं हूँ, ठीक है <laughs> सॉरी, मतलब मैं कहना क्या चाह रहा हूँ कि दो एंगल्स जो हैं उसके अपोजिट एंगल्स जो हैं triangle के अंदर, उसकी सामने वाली साइड्स भी क्या होंगी, आपस में इक्वल होंगी। तो मैं कह सकता हूं कि साइड पी क्यू इक्वल है पी आर के बाय दिस रूल। दो triangles, दो एंगल इक्वल है तो आपस में अपोजिट साइड्स भी क्या होंगी, इक्वल होंगी। या फिर साइड्स इक्वल दे रखी हो, क्या दे रखा हो कि पी क्यू इक्वल है पी आर के। अब बताइए भाई कि एंगल क्या गया, तो opposite sides equal to opposite angle, तो एंगल क्या होंगे, इक्वल होंगे। ये बेसिक रूल है triangle के अंदर, इसको बताना चाह रहा था। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। अगर आप अभी तक मेरी वीडियो को देख रहे हो तो sub Solution को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसी बेसिक वीडियोस मैं लाता रहूंगा और आपके साथ में मैथ की प्रैक्टिस करता रहूंगा, सॉरी करवाता रहूंगा, ठीक है। तो बने रहिए हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक करके जाना, ठीक है। Thank you for watching this video, keep tracking.